हाथों और पैरों पर जमी हुई मैल और गंदगी को हटाने के लिए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जो कि तुरंत सालों पुरानी जमी हुई मैल को हटाने का काम करेगी और हमारी स्किन को गोरा, निखरा हुआ और खूबसूरत भी बनाएगी। आज का ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, बहुत ही यूजफुल होने वाला है। और सबसे पहले हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है इनो का। इनो का इस्तेमाल हम लोग कम कब करते हैं सोचिए। हम लोग इनो का प्रयोग करते हैं जब हमें पेट में मरोड़ उठती है, पेट में दर्द होता है या फिर पेट साफ़ न होने की तकलीफ़ होती है। एसिडिटी की, ब्लोटिंग की समस्या होती है जब हम इनो का प्रयोग करते हैं। लेकिन इनो का इस्तेमाल कर कर हम अपने काले घुटने, काली कोहनियों और गर्दन को भी क्लीन कर सकते हैं। इनो एक तरीके का क्लेंजिंग एजेंट की तरह काम करता है। तो हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है आधे इनो का पाउच। इसके अलावा हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है इस तरीके के टूथपेस्ट का। मैंने यहाँ पर आज व्हाइट वाले टूथपेस्ट का यूज़ करा है। आप किसी भी ब्रांड का कोई भी टूथपेस्ट यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। टूथपेस्ट ना ही सिर्फ़ हमारे दांतों को मोतियों जैसे सुंदर और सफ़ेद बनाने का काम करता है, बल्कि हमारे शरीर पर जमी हुई गंदगी को हटाने का काम करता है। सालों पुरानी जमी हुई मैल को हटाने के लिए टूथपेस्ट और इनो आपस में मिलकर एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाते हैं। तो आज मैं इन दोनों ही चीज़ों का यूज़ करने वाली हूँ और हम देखेंगे कि कैसे हम अपने शरीर पर जमे हुए मैल को हटा सकते हैं। शरीर पर मैल जमने के कई सारे कारण हो सकते हैं। पहला कारण है कि हम लोग नहाते वक्त केवल अपने फेस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं और बाकी बॉडी को इग्नोर कर देते हैं। ऐसे में हमारे घुटने और कोहनियाँ काली हो जाती हैं। कई सारे लोगों के तो चेहरे और गर्दन का रंग मैच ही नहीं करता, अनइवन स्किन टोन की परेशानी हो जाती है। पिगमेंटेशन हो जाते हैं घुटनों पर और कोहनियों पर। फिर हम चाहे कितना भी अपने घुटनों या कोहनियों को रगड़ लें, लेकिन वो कालापन नहीं हटता है। एक बार जो हमारी कोहनियाँ और घुटने काले हो गए तो उसके बाद उनका रंग कभी साफ़ नहीं होता। कई सारे लोगों के तो अंडर आर्म्स का कलर भी बहुत ही काला हो जाता है, डार्क हो जाते हैं पिगमेंटेशन की वजह से, धूप में रहने की वजह से और साथ ही सफ़ाई न रखने के कारण ढंग से नहाने में जो लोग टाइम नहीं देते हैं उन्हें ये काले घुटने और कोहनियों की तकलीफ़ होती होगी। इसके अलावा मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है तीसरी और आखिरी चीज विनेगर। मैंने यहाँ पर व्हाइट विनेगर का यूज़ करा है। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस्तेमाल कर सकते हैं नींबू के रस का। नींबू का रस और विनेगर दोनों ही लगभग एक जैसा काम करते हैं, तो इसीलिए आप दोनों में से किसी भी चीज का यूज़ कर सकते हैं। हमें यहाँ पर विनेगर डालना है, करीब दो चम्मच विनेगर डालना है, आधे इनो का पाउच डालना है और एक चम्मच हमें यहाँ पे टूथपेस्ट का इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले टूथपेस्ट की एक थिक सी लेयर, एक मोटी सी लेयर अपने घुटनों पर अप्लाई करेंगे। उसके एक मिनट बाद हमें डालना है इनो और इनो के बाद हम इस पे डालने वाले हैं अपना विनेगर। ये तीनों चीजें आपस में रिएक्ट होंगी और एक बेहतरीन क्लेंजिंग एजेंट की तरह काम करेंगी। हमारे घुटनों के रंग को साफ करेंगी, टैनिंग को हटाएँगी, पिगमेंटेशन को लाइट करने का काम करेंगी और रंग को निखारने का भी काम करेंगी और साथ ही अनइवन स्किन टोन के लिए ये सबसे बेस्ट रेमेडी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे भी नीज के ऊपर काफी हल्की सी, क्योंकि मैं इस रेमेडी को वीक में एक बार तो जरूर इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए मेरे घुटनों पर थोड़ी सी कम टैनिंग है। लेकिन अगर आपके घुटनों पर इससे ज्यादा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए। पहले आप अपने नीज को पहले क्लीन कर लीजिए। इसी तरीके से आप अपने एल्बोज को भी पहले वॉश कर लीजिए, क्लीन करिए।
उसके बाद किसी कॉटन के टॉवल की मदद से ड्राई कर लीजिए अपनी स्किन को। उसके बाद एक पतली सी लेयर आपको अपने नीज पर इस तरीके से टूथपेस्ट की अप्लाई करना है। टूथपेस्ट की लेयर अप्लाई करने के बाद हमें इनो का आधा पूरा पाउच इस पे स्प्रिंकल कर देना है। एक मिनट बाद ये देखिए, मैं इस तरीके से इनो के पाउच को डायरेक्टली अपने नीज पर अप्लाई करती जा रही हूँ। दोनों घुटनों पर, दोनों कोहनियों पर आप इसी तरीके से अप्लाई करें। ये देखिए। ये दोनों चीजें आपस में अच्छे से रिएक्ट तब होंगी जब हम इसमें विनेगर डालेंगे, क्योंकि आ, हमारा जो विनेगर होता है ना उसमें सिट्रिक एसिड होता है, एसिटिक एसिड होता है जो कि रिएक्ट करता है इनो के और टूथपेस्ट के साथ, जो कि हमारे स्किन पर जमी हुई डेड स्किन सेल्स की लेयर को रिमूव करेगा, स्किन को इवन टोन प्रोवाइड करेगा और पिगमेंटेशन को लाइट करेगा, टैनिंग को हमेशा के लिए मिटा देगा। तो अब मैं डालने वाली हूँ उसमें अपना व्हाइट विनेगर। दो चम्मच भरकर विनेगर डालना है और इस इस पेस्ट को हमें अपने नी पर करीब दो मिनट के लिए लगा कर रखना है और हल्के हाथों से मसाज करनी है। दो मिनट बाद आप अपने घुटनों को, कोहनियों को वॉश कर सकते हैं ठंडे पानी के नीचे। आपकी स्किन पर कोई रिएक्शन नहीं होगा। बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है। मैं अपने चैनल के ऊपर केवल वही वीडियोज लेकर आती हूँ जो कि मेरे लिए काम करती हैं। तो इस तरीके से विनेगर डाला है मैंने, आप ये देखिए तो फोम आ रहा है, झाग आना शुरू हो गया है। ये चीज ये इंडिकेट करती है कि हमारा विनेगर काफी अच्छे से काम कर रहा है। तो आप लोग भी इसी तरीके से अपने काले घुटने और कोहनियों को साफ कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है। दो मिनट लगा कर रखिए, हल्के हाथों से मसाज करिए, फिर पानी के नीचे धो दीजिए। अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक करें एंड अगर आप मेरे चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही इस तरीके से सर्कुलर मोशन में रब करते जाइए ताकि जो आपकी डेड स्किन सेल्स की लेयर है वो सॉफ्ट हो जाए और रिमूव हो जाएगी वॉश करते टाइम। ये एक बेहतरीन एक्सफोलिएटर की तरह भी काम करता है हमारे मैल और गंदगी को हटाने के लिए।